हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का English दुनिया के इस यूट्यूब चैनल पर। सो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्व का chapter third Deep Water written by William Douglas. So इससे पहले कि हम अपने इस चैप्टर को स्टार्ट करें, एक बार साथ में कहते हैं English दुनिया में आए हैं तो कुछ सीख के जाना है, बाहरी दुनिया में अगर आपको सफलता पाना है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। William Douglas 1898 to 1980 was born in Maine, Minnesota after graduating with a Bachelor of Arts in English and Economics. So ये जो विलियम डगलस थे, इन्होंने बैचलर डिग्री की थी इकोनॉमिक्स और English से। He spend two year teaching high school in Yakima. Yakima, Yakima में इन्होंने टीचिंग हाई स्कूल टीचिंग की दो साल के लिए। However he got tired of this और इससे थक चुके थे, परेशान हो चुके थे and decided to pursue a legal career. He met Franklin D Roosevelt at Yale and become an adviser and friend to the president. फिर वहाँ जो प्रेसिडेंट हैं उनके एक एडवाइसर के रूप में काम करने लगे। Douglas was a leading advocate of individual rights. एक एडवोकेट के रूप में भी इन्होंने काम किया, साथ में एक जज के रूप में भी इन्होंने काम किया था। सो चलिए ज़्यादा समय इसमें ना लगाते हुए अपने चैप्टर पे चलते हैं। It had happen when I was ten. One second. It was happened when I was 10 or 11 years old. So he was saying that uh, ये जो इंसिडेंट है ये तब हुआ जब विलियम डगलस टेन या इलेवन ईयर्स के थे। Decided to learn to swim, और इन्होंने uh, ये डिसाइड किया था कि वो स्विम स्विमिंग सीखेंगे, यानी कि तैरना सीखेंगे। There was a pool at the Y M C A. Y M C A का एक पूल था इन याकिमा। कहाँ पे? याकिमा एक प्लेस का नाम है, ठीक है। याकिमा जो प्लेस है वो एक ट्राइब वहाँ पे रहती थी एक, जिसका नाम था याकिमा ट्राइब। तो उसी के याकिमा ट्राइब के ऊपर ही इस प्लेस का नाम याकिमा पड़ा। तो वहीं पे एक Y M C A means होता है यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, ये इसका फुल फॉर्म है। ये एक संग, संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है जो स्विमिंग सिखाती है, ठीक है। तो वहीं पे इन्होंने ज्वाइन किया था वाई एम सी ए से स्विमिंग सीखने के लिए। That offered exactly the opportunity. The Yakima river was treacherous. So जो याकिमा की रिवर है वो बहुत ही खतरनाक है, यानी कि बहुत ही डेंजरस है, उसमें कई सारी डेथ्स होती हैं। यही स्विमिंग के स्विमिंग को लेकर के जो वहाँ पे लोग जाते हैं तो काफ़ी लोग वहाँ पे ऐसा हो जाता है कि उनके साथ कोई ना कोई ट्रेजेडी हो जाती है। Mother continuously warn against it and kept fresh in my mind. और इनकी जो मदर हैं वो हमेशा उनको याद दिलाती रहती हैं, वार्न करती रहती हैं और उस बात को याद दिलाती रहती हैं। फ्रेश इन माइंड मतलब कि याद दिलाना कि वो जो रिवर है वो बहुत ही डेंजरस है और वहाँ पे नहीं जाना है। The details of each ड्रोविंग, जो भी वहाँ पे लोग डूबते हैं उसकी जो डिटेल्स हैं वो भी याद दिलाती रहती हैं in the river. But the Y M C A pool was safe, लेकिन जो ये वाई एम सी ए पूल है ये काफ़ी सेफ है। It was only 2 और 3 feet deep at the shallow end, और जब आप किनारे से देखोगे तो वो 2 से 3 फीट ही गहरा है। And while it was 9 feet deep at the other, और जो बीच का जो पोर्शन है वो 9 फीट डीप है। आगे देखते हैं। The drop was gradual. I got a pair of water wings and went to the pool. So अगर कोई बच्चा अगर उधर किनारे पे जाकर के, अ, स्विमिंग सीखे तो वो उसमें डूबेगा नहीं, इतनी ज़्यादा गहराई उसकी नहीं है। सो, अ, इन्होंने एक साथ में वाटर विंग्स भी खरीदा। वाटर विंग्स क्या होता है, ये जो ट्यूब्स होते हैं रबर के, जिनको पहन करके बच्चे स्विमिंग सीखते हैं ताकि वो डूबे नहीं, तो उसी को भी खरीदा, वो भी पहना। I hated to walk naked into it, और इनको नेक्ड यानी कि जब हम स्विमिंग के लिए जाते हैं तो बहुत ज़्यादा क्लॉथिंग करके नहीं जाते हैं, तो उनको वैसे ही, अ, नेक्ड होकर के जाना, अ, इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। It and so my skinny legs, और इनके जो स्किनी लेग्स यानी दुबले पतले जो पैर थे उनको दिखाना इनको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। But I subdued my pride and did it, लेकिन मैंने अपने प्राइड को किनारे रखा और जो प्रैक्टिस थी उसको स्टार्ट किया। फ्रॉम द बिगिनिंग, जब स्टार्टिंग थी, however I had an aversion to the water when I was in it. तो स्टार्टिंग से ही एवर्जन मीन्स होता है हेट, डिसलाइक, ठीक है। तो शुरुआत से ही इनको वाटर को लेकर के काफ़ी, अ, डिसलाइक करते थे, ये उसको पसंद नहीं करते थे। और ये जो डिसलाइक वाली फीलिंग है ये इनकी कब से स्टार्ट हुई? This started when I was 3 और 4 years old and father took me to the beach in California. So जब ये 3 से 4 साल के थे तो इनके फादर इनको कैलिफोर्निया ले जाते थे, अ, कैलिफोर्निया के एक बीच पर, तो वहीं से ये जो हेटिंग है ये स्टार्ट होती है। He and I stood together in the surf. Surf means होता है टाइड्स, जो समुद्र में लहरें उठती हैं। तो वहीं जो समुद्र की लहरें होती थी तो वहाँ पे ये और उनके फादर जो हैं दोनों लोग ही खड़े हुए थे। I hung on, uh, to him yet the waves knocked me down and swept over me. तो तभी एक जोर से जो लहर आती है वो आती है, ये अपने फादर को चिपक जाते हैं, लेकिन फिर भी वो जो वेव होती है वो इतनी तेज होती है वो इनको गिरा देती है और इनके ऊपर पूरा पानी पानी कर देती है। I was buried in water, ये लगभग पानी में पूरी तरह से जो लहर थी उसमें डूब गए थे।
My breath was gone, और इनकी जो सांस थी वो कुछ समय के लिए चली जाती है। I was frightened, और ये काफ़ी डर जाते हैं। फादर लाफ्ट, इनके जो फादर हैं वो तो हंस रहे होते थे, होते हैं। But there was terror in my heart, लेकिन इनके जो हार्ट है उसमें काफ़ी डर बैठ जाता है। At the overpowering force of the waves, तो जो वेव्स की जो फोर्स है वो जो जिसने इनको पूरी तरह से गिरा दिया उससे ये काफ़ी ज़्यादा डर गए और उसी टाइम से ये जो है उस पानी को लेकर के और इस तरह से टाइड्स को लेकर डिसलाइक करने लगे। My introduction to the Y M C A swimming pool revived unpleasant memories and stirred childish fear. So जब इन्होंने यहाँ पे स्विमिंग स्टार्ट की Y M C A swimming pool में, तो तभी उनको वो पुरानी की जो यादें थी, मेमोरीज थी, चाइल्डहुड फियर जो था वो याद आने लगा। आगे देखते हैं। But in a little while I gathered confidence, लेकिन कुछ ही देर बाद इन्होंने अपनी जितना भी कॉन्फिडेंस था उसको इकट्ठा किया। I paddle with my new water wings, और अपने नए वाटर विंग्स के साथ उसमें पानी में पैडलिंग करना स्टार्ट किया। Watching the other boys and trying to learn by aping them, दूसरे बच्चों को देख करके उनको एपिंग कर रहे थे, यानी कि कॉपी कर रहे थे। एपिंग मीन्स होता है कॉपिंग देम, तो उनको कॉपी करके ये भी उस, उस तरह की कोशिश सीखने की कोशिश कर रहे थे। I did this two और three times on different days and was just beginning to feel at ease in the water when the misadventure happened. So बस इन्होंने अभी दो तीन दिन ही हुए थे सीखते हुए और इन्होंने बस स्टार्टिंग ही की थी, तभी इनके साथ ये एक घटना घटती है, एक इंसिडेंट होता है। अब कैसा इंसिडेंट होता है वो आगे देखते हैं। I went to the pool when no one else there. तो जब ये पूल के पास जाते हैं तो उस टाइम पे वहाँ कोई भी नहीं होता है। The place was quiet, और पूरा शांति, एकदम सन्नाटा होता है। The water was still, पानी बिल्कुल शांत होता है, उसमें कोई भी उथल पुथल नहीं होती है। And the tiled bottom was as white and clean as a bath tub, और वहाँ का जो टाइल लगा होता है स्विमिंग पूल का वो बिल्कुल साफ होता है, क्लीन होता है, जैसे कि बाथ टब हमारे घरों में होते हैं वो होते हैं, बिल्कुल वैसे ही एकदम क्लीन होता है। I was timid about going in alone, मुझे डर लगता है अकेले वहाँ पे जाने में। So I sat on the side of the pool to wait for others. So मैं किनारे पे बैठ जाता हूँ और दूसरे लोगों के आने का इंतज़ार कर रहा होता हूँ। आगे देखते हैं। I had not been there long when In came a big bruiser of a boy. थोड़ी देर होती है तभी एक लड़का आता है। ब्रूसर बॉय मीन्स होता है बुली बॉय, जो दूसरों को परेशान करने में, छेड़ने में जिनको अच्छा लगता है, दूसरों के साथ मिसबिहेव करने में जो अच्छा फील करते हैं। तो वैसा ही एक लड़का आता है, प्रोबेबली 18 ईयर्स ओल्ड, लगभग 18 साल का होता है। He had thick hair on his chest, उसके चेस्ट पे काफ़ी थिक हेयर्स होते हैं। He was beautiful physical specimen, उसकी जो फिजिक होती है, जैसे कि आप जिम विम करके बिल्कुल मसल्स बिल्ड कर लेते हो, बिल्कुल वैसी ही फिजिक होती है। With legs and arms that showed rippling muscles, उसकी जो मसल्स होती हैं वो काफ़ी निकली हुई होती हैं, रिपल्स कर रही होती हैं, काफ़ी बॉडी उसने बना रखी होती है। ही येल्ड, और आकर के चिल्लाता है, हे स्किनी, स्किनी मीन्स होता है दुबला पतला, thin, how would you do like to be ducked, अगर तुमको कोई पानी में डाल दे तो तुमको कैसा लगेगा, वो ऐसा उस, इनसे कहता है। With that he picked me up and tossed me into the deep end, और इतना कहने के बाद वो मुझे उठाता है और डीप इंड यानी कि जो 9 फीट की गहराई होती है जहाँ पे बच्चे नहीं जाते हैं, उस इंड में इनको फेंक देता है। I landed in a sitting position, ये बिल्कुल सिटिंग पोजीशन से ही उस पानी में गिर जाते हैं। Swallowed water and went at once to the bottom, और पानी भी अंदर इनके गले में चला जाता है और वो बिल्कुल स्विमिंग पूल के बिल्कुल नीचे यानी कि बॉटम पे पहुँच जाते हैं। I was frightened, मैं बहुत डर जाता हूँ, but not yet frightened out of my wits, लेकिन इतना भी डरे नहीं होते हैं कि आ, इनका दिमाग ना काम करे, इनको कुछ आइडियाज़ आते हैं, कुछ थॉट्स आते हैं। On the way down I planned, तो जब ये नीचे जा रहे होते हैं तो ये प्लान करते हैं। When my feet hit the bottom, कि जब इनके जो फीट हैं बिल्कुल जब सरफेस को टच करेंगे, I would make a big jump, तो ये उससे अपने पैरों को टच करा के जोर से जंप करेंगे ताकि वो उछल के पानी से बाहर निकल आए। Came to the surface, lie flat on it and paddle to the edge of the pool, और ऐसे करने के बाद वो पैडल करके बाहर आ जाएँगे, ऐसा वो प्लान करते हैं। It seem a long way down, लेकिन नीचे पैर जाने में बहुत टाइम लग रहा था। Those 9 feet were more like 90, और जो 9 फीट की गहराई थी वो बिल्कुल 90 फीट के बराबर लग रही थी। And before I touched bottom my lungs were ready to burst, और जब तक मेरे पैर बॉटम तक पहुँचते, मेरे लंग्स जो थे, फेफड़े थे, उनमें इतना पानी भर चुका था, वो ऐसा लग रहा था कि फट जाएँगे, इनको ब्रीथ नहीं जा रही थी। But when my feet hit the bottom, लेकिन जब इन्होंने इनकी फीट जो है बॉटम को हिट करती है, आई समन, समन मीन्स होता है गैदर करना, इकट्ठा करना, बुलाना। सो ये अपनी पूरी स्ट्रेंथ को समन करते हैं, all my strength and made what I thought, तो अपने पूरे आइडिया को जैसे उन्होंने सोचा था वैसे ही करने का प्रयास करते हैं। Was a great spring upward, लेकिन ऊपर जाने में जैसे इन्होंने सोचा था कि एकदम से जंप कर जाएँगे, वो करने में बहुत ही टाइम लग रहा था।
I imagine I would bob to the surface like a cork. जैसे आप वाइन की बोतल हिला के खोलते तो उससे बहुत ही ज़ोरों के साथ स्प्रे निकलता है, बिल्कुल वैसे ही इन्होंने सोचा था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। Instead I come up slowly, वो उतनी फास्ट नहीं बल्कि स्लोली ऊपर आते हैं। I open my eyes and saw nothing. जब ये अपनी आँखें खोलते हैं तो इनको कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता है, but water, water that had a dirty yellow tint to it. सिर्फ वाटर ही चारों तरफ दिख रहा होता है और वाटर में येलोइश कलर का कुछ सब्सटेंस इनको दिख रहा होता है। आई ग्रू पैनिकी, ये बहुत ही पैनिक हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। I reached up as it to grab a rope and my hands clutched only at water. जैसे कि आदमी रस्सी पकड़ने का प्रयास करता है, ट्राई करता है, बिल्कुल वैसे ही अपने हाथों को उठा रहे होते हैं, लेकिन वहाँ पे कुछ भी पकड़ में नहीं आ रहा था, सिर्फ पानी होता है। I was suffocating, suffocating means होता है दम घुटना, इनका दम घुट रहा होता है। I try to yell but no sound came out. चिल्लाने की कोशिश करते हैं लेकिन कोई साउंड नहीं आता है। Then my eyes and nose come out of the water. फिर कैसे भी करके इनकी जो आईज़ हैं और नोज़ है वो वाटर से थोड़ा सा बाहर निकलता है, बट नॉट माई माउथ, लेकिन इनका जो माउथ है वो बाहर नहीं निकलता है। सो, आज हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे, इसके आगे पार्ट टू हम कल कंटिन्यू करेंगे। सो, ऐसे और videos को पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you students.